दोस्तों ये हैं करेले जो मैं मर्केट से लाई हूँ और इसकी कुछ करेले देखिए इस तरह से यलो हो गये है तो इसके अंदर कुछ रेट कलर की इस तरह से सीड्स बनते हैं ये जो सीड्स है ये पूरे हो गये है और मैं इसी मैच्योर सीड्स को कभी भी फेकती नहीं हूँ इसे मैं रखकर सुखाऊंगी और उसके बाद इसी सीट से new plant ग्रो करूंगी और किस तरह से करूंगी वो ही आज की वीडियो की टॉपिक है कि आप किस तरह से सीट से करेले की plant को तयार कर सकते है अब मैं इन सब को 2-3 दिनों के लिए अच्छी तरह से सुखा लोंगी करूंगी तो अभी तो हमारी यहां पर rainy season चल रहे है तो मिट्टी पूरे गिले है तो इसी गिली मिट्टी में ही मैं इस सीट को एक एक करके चारो तरफ लगा दोंगी दो-3 इंच के दूरी रखूंगी और दोस्तो अगर आपके मिट्टी सुखे भी होते है तो उसको थोड़ा से भीगो कर लीजिएगा तो अच्छी तरह से सीट ग्रो करने में हेल्प होगी तो ये देखें मैंने 3-4 इंच के दूरी में ये सभी करेली के सीट को खोल करके सिर्फ मिट्टी में लगा रही हो करेला खाने में थोड़ा करवा होते है इसलिए घर के बहुत सरे लोग ऐसे होते है कि इसको खाना नहीं चाते है लेकिन ये खाना बहुत ही अच्छे होते है क्योंकि इन में विटमीन A, B, C, केरोटीन, आइरन, जिंग, पोटेशियम, मैगनेशियम बहुत सारा कुछ है जिसको खाकर हमारे शरीर में बहुत सारे बेनिफिट्स होते है इसलिए खाना चाहिए बादर से लाये हुए सीट्सको फेक येगा मत क्योंकि उसी सीट्ससे आप पास सकते है और वह प्लान बहुती बढ़िया होते है और फृटिंग भी बहुती बढ़िया होते है मैं आप सबको अभी अभी दिखाऊंगे उसकी प्रूफ तो सभी सीट्स को मैं लगा रही हूँ और दोस्तों अब नसरी से भी बहुती अच्छी क्वालिटी के इस करेले की सीट्स को पा सकते हैं देश से 20 रुपया इसकी प्राइस परेगी तो दोस्तों सभी सीट्स को लगाने के बाद उपर से कुछ मिट्टी इस तरह से दे देना है और दोस्तों इस पॉट में जो मिट्टी है यहां पर 50 परसें गार्डेन सॉल मेंने ली है 30 परसें मैंने वर्मी कमपोस्ट और ली है 20 और अगर आपके पास कोखो भी ना है तो आप उसके बदले में सेंड भी ले सकते हैं तो दोस्तों मैंने इहां पर डिरेकली मिट्टी में साथ को लगाई है अगर आप चाते है तो रातों के समय इन सब सब सीट्स को भिगो कर रखने के बाद ही आप सुबह को इस तरह से ल पानी देना बहुत ही ज़रूरी होते हैं तो दोस्तो मैंने पानी दे दी है पूरे पॉट में और इसके बाद रोजी एक बार करके पानी दीजियेगा इस पॉट में मिट्टी को कभी भी सूखने नहीं दीजियेगा और मैं फिर लोटूंगी इसके अप्रेट लेकर तो तब तक बने रही है मेरे चैनल पर प्लीज तो दोस्तो मैं फिर से लोटा ही हूँ फाइब डेज के बाद ये देखिए सीट्स जन्मिनेट हो गए है और कुछ सीट्स अभी तक जन्मिनेट नहीं हुए हैं लेकिन ये देखिए ये जो सीट्स है ये इस तरह ओपर के तरफ उट है क्योंकि हमारे यहां पर ज्यादा बारिश हो रही थी तो मिट्टी हट गए थे इसके उपर से इसलिए ये इधर उदर हो गए है कुछ सीट्स की जर्मिनेशन बहुत ही तेज है और कुछ की थोड़े कम है तो जो सीट्स अच्छे थे उसके जर्मिनेशन बहुत ही परफेक्ट जर्मिनेशन हुए है तो दोस्तों मैं फीट से लॉट आई हो दस दिनों के बाद तो देखिए मेरे जितनी भी सारे सीट्स मैंने लगाई थी सभी सीट्स जर्मिनेट हो गए है कुछ की ग्रोथ बहुत ही बेरिया है और इसकी जो निव लीव्स निकल रहे है व तो यह देखिए कितनी प्यारी है यह और एकदम ग्लेजी है देखिए और अभी तो हमारे यहाँ पर बारिश हो रहे है तो बारिश के पानी भी इन में पर रहे है तो बारिश के पानी में बहुत ही अच्छे मात्रा में नियूट्रियंस रहते है प्लैंट को पानी के लिए तो वो इनको मिल रहे है, तो इन दिरों मैं मेरे प्लैंट में पानी नहीं दे रही थी, क्योंकि बारिश के पानी से ही इनको पानी मिल रहे थे, तो देखिए इसके ग्रोथ कितनी अच्छे है, तो बारिश के पानी प्लैंट के लिए अच्छे होते है, और दोस्तों अगर तो आपको पानी देने की जरूरत है, वान टाइम साब पानी दीजिए इन सभी प्लैंस की उपर तो देखेंगे ग्रोथ और भी अच्छे होंगे, तो दोस्तो मैं इस पॉर्ट में 12 से 14 सीट को लगाई थी, और देखें सभी की जर्मिनेशन बहुती बढ़िया चल रहे है, तो लेकिन सभी सीट जर्मिनेट हो गए है, तो मैं तो बहुत हैपी हो, अठरा दिनों के बाद मैं फिर से लॉट आई हूँ, और ये देखिए, प्लैंट काफी बढ़े हो चुके है, और बहुत ही बढ़िया इसकी हेल्थ भी है, और ये अब चरने के लिए रेडी भी हो ग तो इसको लेकर मैं नेक्स विडियो बनाऊंगी, इस कारली की प्लैंट को किस तरसे ट्रोward बना कर देना है, और किस तरह से आप इस कारली की प्लैंट को क्यार करेंगे सब कूछ, तो दोस्तों और ये चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिएगा, और सबस्क्राइब बटन के तो दोस्तो अभी इस करे लिए प्लैंट की जितना साइज है इस समय आप इसको उठा कर दूसरे पॉर्ट में भी लगा सकते हैं तो देखेंगे दूसरे पॉर्ट में बहुत ही बरिया ये ग्रो हो जाएगी और एक साथ मेरे यहां पर धेरो सारे प्लैंट हो गए है लेकिन मै यहां पर ही रखूंगी क्योंकि मेरे पास ज्यादा पॉर्ट नहीं है इसलिए अगर आपके पास पॉर्ट है तो एक एक पॉर्ट में एक या दो प्लैंट लगा सकते हैं तो दोस्तो आप लोग भी इसी तरह से बजार से जो आप घर पे करे ले लाते हैं खाने के लिए उस दोस्तो वीडियो अगर पसंद आये हैं तो प्लीज एक लाइक और कॉमेंट भी करके जाएगा और चोटा हो लेकिन एक प्लैंट को अपने गार्डेन में जरूरत कीजिए वीडियो के इन तक देखने के लिए आप सबको मेरे तरब से बीग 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 थैंक यू हैपी ग